चलिए कान के वैक्स और उससे छुटकारा पाने के तरीके की बात करें। कान साफ करते समय आपको सतर्क रहना चाहिए। कॉटन बड्स के पैकेट पर चेतावनी लिखी होती है कि इसे अपने कान के अंदर न डालें। उन्हें लोगों को ये बात बतानी पड़ती है क्योंकि कई बार लोग इस कॉटन बड को कान में डालते हैं, उससे मैल और भी अंदर घुस जाता है, कान बंद हो जाता है और कान का पर्दा फट भी सकता है। इसीलिए पैकेट पर चेतावनी लिखी होती है। आपके कान के छेद की चौड़ाई लगभग एक इंच होती है। उसका आकार लगभग इतना होता है। आप समझ सकते हैं कि आपको कान के बहुत अंदर कुछ नहीं डालना चाहिए। अगर आपको कान साफ करना है तो आराम से और ऊपर ऊपर से ही उसे साफ करें, बड़ को गोल घुमाएं, जिससे मैल कान के अंदर नहीं घुसेगा। कान की सफाई के कई टूल्स उपलब्ध हैं। कान का मैल या वैक्स निकालने वाली चम्मच भी आती है। कुछ इलेक्ट्रिक डिवाइस भी उपलब्ध हैं जो कान से मैल निकाल सकते हैं। ये सभी चीजें बहुत बढ़िया हैं। आपको ये समझना है कि आपको अपने कानों को ज़रूरत से ज़्यादा साफ नहीं करना चाहिए, खासकर रोज़ाना तो बिल्कुल साफ नहीं करना है, कान को रगड़कर साफ नहीं करना है। आपको समझना होगा कि कान के मैल का क्या काम होता है और ये कैसे आपकी मदद कर सकता है। इयर वैक्स या कान का मैल केवल मैल नहीं है, ये केराटिन प्रोटीन, त्वचा की मृत कोशिकाओं, लंबी चेन वाले फैटी एसिड्स और कोलेस्ट्रॉल से बनता है। इसका पीएच थोड़ा एसिडिक होता है और बड़ी बात यह है कि इसमें बड़ी मात्रा में सूक्ष्मजीव मौजूद रहते हैं। इन सूक्ष्मजीवों की संख्या लगभग एक करोड़ तक हो सकती है। ये सूक्ष्मजीव आपकी प्रतिरक्षा प्रणाली का हिस्सा होते हैं। दूसरे शब्दों में कहें तो कान का मैल कीड़ों को कान में जाने से रोकता है। ये कान में घुसने वाले दुश्मन सूक्ष्मजीवों से आपकी रक्षा करता है। ये पैथोजन्स से आपकी सुरक्षा करता है। ये प्रतिरक्षा की एक दीवार की तरह काम करता है। इन सूक्ष्मजीवों को सहभोजी सूक्ष्मजीव कहते हैं। इसका क्या मतलब है? विभिन्न प्रकार के सहभोजी संबंध होते हैं, जहां एक जीव नुकसान पहुंचाए बिना दूसरे का लाभ उठाता है। कुछ पारस्परिक लाभ भी होते हैं और इस स्थिति में हमें पारस्परिक लाभ देखने को मिलता है, जहां हम सूक्ष्मजीवों को रहने के लिए घर देते हैं और वे पैथोजन्स से हमारी रक्षा करते हैं। आपकी नाक में भी ऐसा ही कुछ होता है। आपकी नाक और मुख में अच्छे बैक्टीरिया होते हैं। अगर आप ये नहीं समझेंगे तो उनका पूरी तरह से सफाया कर डालेंगे और उससे समस्याएं पैदा हो जाएंगी। आपकी त्वचा के साथ भी यही होता है। अगर आप त्वचा को जरूरत से ज्यादा साफ करेंगे तो त्वचा पर मुहासे निकल सकते हैं, क्योंकि फिर आपकी सुरक्षा करने वाले अच्छे बैक्टीरिया खत्म हो जाएंगे और त्वचा लाल हो जाएगी, उसमें सूजन आ जाएगी। लोग कान के संक्रमण की दवा लेते हैं, उसके कारण दूसरा संक्रमण होने का खतरा बढ़ जाता है, क्योंकि सभी अच्छे बैक्टीरिया खत्म हो जाते हैं और फंगस जरूरत से ज्यादा बढ़ने लगता है। इसीलिए डॉक्टर आपको कई बार एंटी फंगल के साथ एंटी बैक्टीरियल भी देते हैं।
उसके कारण आप में रेजिस्टेंस पैदा होने लगता है। ये सूक्ष्मजीव बढ़ने लगते हैं और उन्हें मारना मुश्किल हो जाता है। इसलिए प्रतिरक्षा की इस कार्यप्रणाली का सफाया करने से पहले आपको सोचना चाहिए। इसलिए मैं कुछ चीजें बताना चाहता हूं। नंबर एक, अगर आपके कान का वैक्स बहुत ज्यादा बढ़ गया है, जो आपकी त्वचा से निकलने वाले सीबम की तरह होता है, तेल का ग्लैंड इसे बनाता है और दूसरा ग्लैंड वैक्स का उत्पादन करता है। ये सभी आपके कान के अंदर होता है और इनकी कार्यप्रणाली समान होती है। एंड्रोजन में वृद्धि इनका कारण है। उसका कारण है तेजी से बढ़ने वाला इंसुलिन। इसलिए आपकी डाइट ये निर्धारित करती है कि आपके कान का वैक्स कितना ज्यादा बढ़ेगा। इसलिए यदि आपको एंड्रोजन कम करने वाली सबसे अच्छी डाइट चाहिए तो मैं उसका लिंक नीचे डाल दूंगा। मान लेते हैं कि आपको अपने कान साफ करने हैं और आप इस वैक्स को मुलायम बनाना चाहते हैं, तो आप कुछ एक काम कर सकते हैं। आप तीन परसेंट हाइड्रोजन पेरोक्साइड की बूंद को ऑलिव ऑयल की बूंद के साथ मिलाकर कान में डाल सकते हैं। आप ऑलिव ऑयल का इस्तेमाल इसलिए करते हैं क्योंकि वैक्स कोलेस्ट्रॉल और फैटी एसिड का मिश्रण होता है और इसलिए उसे घोलने के लिए आपको फैट की जरूरत पड़ती है। अगर आप कान में हाइड्रोजन पेरोक्साइड की बूंद के साथ एक्स्ट्रा वर्जिन ऑलिव ऑयल की एक बूंद डालते हैं और कान ऊपर करके एक तरफ लेट जाते हैं ताकि मिश्रण कान में अंदर तक चला जाए, आपको तीन से पाँच मिनट तक ऐसा करना है, फिर आपको सीधा बैठ जाना है, कुछ देर इंतजार करना है, मिश्रण के साथ गंदगी बाहर निकलने लगेगी। मैल साफ करने के लिए रुई का इस्तेमाल करें। अगर कान में संक्रमित वैक्स है जहां आपकी सुनने की क्षमता प्रभावित होती है तो आप डॉक्टर से उसकी जांच करवा सकते हैं। या मान लेते हैं कि आपके कान में खुजली है या किसी प्रकार का संक्रमण है तो आप कुछ प्राकृतिक चीजें आजमा सकते हैं। सबसे पहला है मेरा पसंदीदा कोलोइडल सिल्वर। इसकी कुछ बूंदें कान में डालें, ये एंटी माइक्रोबियल की तरह काम करेगा। ये बैक्टीरिया, फंगस, यीस्ट और वायरस के खिलाफ भी काम करेगा। ग्रेप फ्रूट सीड एक्सट्रैक्ट भी बढ़िया औषधि है। मेरी आखिरी पसंदीदा औषधि है ऑरेगैनो ऑयल। आप इनमें से किसी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तीनों का एक साथ इस्तेमाल वैक्स का जरूरत से ज्यादा सफाया कर सकता है, इसलिए किसी एक का इस्तेमाल करें। आपको कुछ बूंदें कान में डालनी है और काम बन जाएगा क्योंकि ये दुष्प्रभावों के बिना एंटी माइक्रोबियल की तरह काम करता है, लेकिन दवाओं से दुष्प्रभाव देखने को मिलते हैं। मेरा एक सवाल था कि क्या इयर कैंडल से कान में जमा वैक्स निकल सकता है? पहले मैं सोचता था कि उससे वैक्स निकलता है और मैं लंबे समय पहले उसे आजमाया करता था। मैं लेट जाता था, अपने कान में जलती हुई मोमबत्ती लगाता था और मोमबत्ती जलती रहती और कान तक पहुंच जाती थी। जब मोमबत्ती यहां तक पहुंच जाती थी, आग से अपना कान बचाकर आप उसे निकाल लेते थे। फिर आपको मोमबत्ती के अंदर कान का वैक्स दिखाई देता था, जो वास्तव में वैक्स होता नहीं था। कान का वैक्स गुरुत्वाकर्षण के विरुद्ध इस ट्यूब में इकट्ठा नहीं होता। इस स्थिति में आप मोमबत्ती में मौजूद वैक्स को ही देख रहे होते हैं।
इस वीडियो के जरिए मैं आपको सूक्ष्मजीवों और माइक्रोबायोम की जानकारी देना चाहता था जो आपकी त्वचा पर रहते हैं। आपको उनका पूरी तरह से सफाया नहीं करना चाहिए। कभी कभार कान साफ करना ठीक है, लेकिन रोजाना ऐसा न करें। अब आपको सीबम को नियंत्रित करने पर बनाया गया मेरा वीडियो देखना चाहिए और वह जानकारी मुहासे वाले वीडियो में मौजूद है। आप उसे यहाँ देख सकते हैं। चैनल सब्सक्राइब करना न भूलें।